किलोग्राम को ग्राम में कैसे करते हैं और ग्राम को किलोग्राम में राइट और आपको पता आपको याद भी रह गया कि कब मुल्टिप्लाइ करना है कब डिवाइड करना है तो नव ने अस्टार्ट टुड़ेज क्लास नव यह वर इस एक्सराइज इस रिटन डू एस डिरेक्टेट जैसे आपको बोला गया है वैसे आपको करना है यहां पर आप देख सकते हो यहां पर तीन कॉलम से वेट लिखे गए है यहां फोटीन केजी थन फ्रीड में यहांपर त्छ ट्екст टार्म में आपको क्या करने को बोला है कई जो यह बम ध़िया गया इसको यहां पर डुबलताना है अनब यहां पर थरद कॉलम में जो आपको वेड दी गया है उसकी half लिखनी है okay so let us start solving a exercise now number one is two kg now students यहाँ पर बोला है two kg का double कितना होगा now you have to always remember कि जब भी आपको double करना है कोई भी चीज़ का double करना है तो एक simple से trick आप क्या करोगे multiply by two क्या करोगे multiply by two और जब भी आपको half करना है तो आप क्या करोगे divide by two यह दू चीज़े आपको याद कर रखनी है multiply and divide double में आप multiply करोगे और half में divide so let us start 2 kg 2 kg का double क्या होगा so यहाँ पर मैंने क्या बोला double में आपको क्या करना है multiply by two so two multiply by two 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 is a four तो हमारा double क्या हो जाएगा four kg okay double 2 kg का double हो जाएगा four kg नो इसका half क्या होगा तो two का मैंने आपको क्या बताया half करना है तो आपको divide करना है two two को two से divide करना है तो कैसे आपको जब तू को तू से डिवाइड करोगे यह तो ओर ओरली भी आप कर सकते हो यहिन अगर कोई बड़ा नंबर आया तो आप इस तरह से रफ़क में भी कर सकते हो तू डिवाइड वाइड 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 तो तू की टेपन में तू का बाएगा two ones are two है ना तो हमारा answer होगा one kg अगर अब को अर्वी केशन का चेप्टर बागी है तो आपको confusion होती होगी अगर आपको आता है तो प्लस करोगे ऐसे भी आप कर सकते हो व्यूंकि हमारा अभी मल्टिप्लिकेशन का चेप्टर बागी है तो आपको confusion होती होगी अगर आपको आता है तो बराबर है या तो फिर आप इस सरे से प्लस भी कर सकते हो लेकिन आप आप मल्टिप्लिकेशन के मैथर से जाएगे two hundred multiply by two two zeros are zero two zeros are zero and two zeros are four so two hundred का डबल है four hundred gram है ना two hundred का डबल है four hundred gram और उसका half क्या होगा उसका half होगा two hundred का half यह तो आप और लिभी कर सकते हो two hundred का half क्या होगा hundred फिर भी अगर आपको confusion है तो आप यहाँ पर rough वक में करोगे यहाँ पर two hundred divide by two that is यह आपको इस तरह से आपको यह मैथर आती है तो two के टेबल में two hundred का बाता है two के टेबल में two hundred's are two hundred है ना अगर आपको ओरे नहीं आता है तो आप क्या करोगे इस तरह से division करोगे two ones are two two minus two zero बड़ में यह zero अप निचे लाओगे two zeros are zero again zero minus zero is zero बड़ में यह zero निचे लाओगे two zeros are zero पर यह तो सब आपको ओर ली आ जाना चाहिए तो उसका half होगा hundred gram next 14 kg तो 14 kg का double आप कैसे find करोगे यह तो two times आप plus करोगे यह 14 multiply by two two fours are eight two ones are two so my answer is 28 kg okay या तो आपको इसमें two times question को plus करना है या तो multiply by two करना है and 14 का half क्या होगा 14 का half means हमें 14 को two से divide करना है तो two के table में 14 का पाता है two sevens are 14 है ना two sevens are 14 answer is seven kg clear next is two hundred and fifty gram two hundred and fifty gram का double क्या होगा तो हम यहाँ पर multiply करेगे two hundred and fifty multiply by two two zeros are zero two five's are ten zero यहाँ लिखेगे one multiply करेगे two two's are four plus one is five five आपको इस से नहीं करना है तो आप क्या करोगे इसको two times plus करोगे two hundred and fifty plus two hundred and fifty addition आपको बहुत अच्छी तरह से आता है zero plus zero zero five plus five ten यहाँ पर one carry किया one plus two is three and three plus two is five so यहाँ पर answer है five hundred gram next two hundred and fifty उसका half क्या होगा तो हम यहाँ पर क्या करेगे two hundred and fifty को divide by two करेगे two hundred and fifty divide by two यहाँ पर two one's are two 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 minus two is zero फिर हम नीचे five लेकी जाएगे two two's are four one remaining two five's are ten इस सब आपको रफ़क में करना है तो answer is मेरे जब calculate किया मेरा answer is I have one hundred and twenty five gram okay next ten का double क्या होगा ten को multiply by two करेगे तो क्या answer हैगा twenty ten two's are twenty तो ten का double हो जाएगा twenty kg और ten का half क्या होगा तब और ले भी कर सकते हो ten का half क्या होगा five otherwise ten divided by two तो answer होगा five kg okay now students our next exercise is balance the scale आपको यहाँ पर balance करना है जैसे आप सबजिया खरीदना चाहते हो तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो weight रखते है सामने इतनी सबजिया रखते और दूनों equal हो जाती है तो हो जाता है balance नहीं यहाँ पर आपको balance करना है five hundred gram में आप कितना plus करोगे तो आपको मिलेगा one kg ना students यहाँ पर आप ठोड़े confused हो जाओ कि यहाँ पर gram है यहाँ पर kg है तो आपको किया याद रखना है कि one kg में कितने grams होते है one kg में कितने grams होते है thousand gram तो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ मुझे याद रहे इसलिए कि one kg में कितने gram है thousand gram one kg is equal to thousand gram now look at the fill in the blanks carefully अब फटाफट ओरली कर पाओगे इसको 500 gram में में कितना gram add करोंगी how much gram should I add तो मुझे मिलेगा thousand gram तब सोचो 500 gram में कितना करोंगी thousand gram मिलेगा गर आपको ऐसे ओरली नहीं चमता आप क्या करोगी second trick is thousand हमेशा आप क्या करोगी thousand minus यह आपका question thousand minus 500 now 0 minus 0 0 0 minus 0 is 0 0 minus 5 not possible तो मैं यहाँ पर बोरो करोंगी यह हो जाएगा 10 and 10 minus 5 is 5 so my answer is 500 gram 500 gram plus 500 gram is equal to 1 kg okay तब को हर बार इस तरह से rough paper में यह side में ऐसे calculate करना है गर आप ओरली नहीं कर पाते हैं let us see the next example 800 gram में what should I add to 800 gram 800 gram में कितना add करूंगी तो 1 kg बनेगा 800 gram में में कितना add करूंगी तो 1000 gram बनेगा तो my answer will be 200 gram कितना 200 gram कैसे मिला यहाँ पर फिर से अगर मैं 1000 gram को minus करूंगी किससे 800 से तो जब आप इसको calculate करोगे 1000 gram minus 800 gram अब करोगे तो आपको answer आएगा 200 okay now let us see the next one 400 gram में अब क्या add करोगे तो आपको 1000 gram मिलेगा तो 400 gram में कितना add करोगे 1000 gram मिलेगा अगर आपको नहीं answer जमता है secondary 1000 minus 400 तो आपको answer क्या मिलेगा यहाँ पर मिलेगा 600 gram तो आपको subtraction अल्रेड़ी बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गया तो इसलिए यहाँ पर मैंने working आपको explain नहीं किये अब खुद करोगे यह वला 600 gram में मैं कितना add करोंगे तो मुझे 1000 gram मिलेगा 600 gram में let us see हम क्या करेगे 1000 minus यह जो हमारा question है 600 तो 600 हम minus करेगे यहाँ पर हमें चलो यहाँ पर यह सम्में हम solve करते हैं subtraction 0-0 0 0-0 is 0 0-6 तो possible नहीं है तो हम यहाँ से borrow करेगे तो 1 हो जाएगा 0 और यह 0 बन जाएगा 10 now what is 10 minus 6 10 minus 6 आप count करो fingers पे आपको मिलेगा 4 so my answer is 400 gram next 250 gram में मैं कितना add करोंगे 1000 gram मिलेगा यहाँ पर हम फिर से rough work में subtraction करेगे 1000 minus 250 okay 1000 minus 250 जब आप करोगे हैं आपर रफक में तो क्या होगा 0 minus 0 is 0 now 0 minus 5 यह तो possible नहीं है हम borrow करेगे यह borrow वाले sums आपको आते ही है right तो मैंने यहाँ यहाँ पर borrow किया है now 10 minus 5 is 5 and 9 minus 2 is 7 यह subtraction आपको बहुत अच्छी तरह से आता है क्योंकि यह same 1 में subtraction के sums थे तो कैसे answer मिला मुझे 750 वो आप subtract करोगे आपके रफक में आपको पता चलता so 250 gram plus 750 gram is equal to 1 kg right next is 650 gram में मैं क्या add करूँ तो मेरा 1 kg हो जाएगा now 1 kg means 1000 gram so यहाँ पर हम फिर से 1000 को किस से subtract करेगे 650 से तो यहाँ पर 650 से हम subtract कर रहे है 0 minus 0 is 0 0 minus 5 possible है no तो हम यहाँ से 1 से borrow करेगे तो 1 का हो जाएगा 0 और यह 10 0 का हो जाएगा 10 तो फिर से हम 10 से subtract borrow करेगे तो हो बन जाएगा 9 और यह 0 बन जाएगा 10 तो 10 minus 5 is 5 and 9 minus 6 is 3 तो मेरा answer क्या है आए 350 students यह जो subtraction है वो आपको आप करोगे आराम से तो आपको answer समझ में आजएगा कैसे आ रहे है और एकदम perfect right answers आएगे next is last one 300 gram में आप कितने grams add करोगे तो आपको मिलेगा 1000 gram तो अगर आपको ओरेली समझ में आ रहे है तो करो वरना हम करेगे 1000 minus 300 तो यहाँ पर मुझे answer क्या मिलेगा 0 minus 3 तो possible है नहीं तो 1 से बोरो करूँगी तो मुझे answer मिलेगा 700 तो 300 gram plus 700 gram is equal to 1 kg so students with this I have finished my part 3 and I hope you have understood it very well I will send you the pdf students जिसमें इसी same तरह के questions होगे पर अब क्या करोगे questions copy करोगे और उसे खुद solve करोगे और solve करने के बाद जो humbug solution आएगा उसमें आप match करोगे अपने answers तो कि तेंक यू